नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल mesaheli पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ suji ke papad बनाने की बहुत ही चटपटी सी रेसिपी, जिसे आप एक ही बार में दो फ्लेवर का पापड़ बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, अच्छा लगेगा वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमारे पास एक कप सूजी है और सूजी मोटा वाला है थोड़ा और बारीक वाला भी रहेगा, फिर भी आपको ये स्टेप करना ही है जो कि अभी मैं बताने वाली हूँ आपको। तो सूजी आप एक कप से ही ढेर सारा पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर इसे डाल देना है मिक्सर जार में और इसे थोड़ा सा बारीक कर लेना है। तो चलिए बारीक करके लेके आती हूँ सूजी को। इस तरीके से आप पापड़ बनाएँगे तो बिल्कुल भी टूटेगा फटेगा नहीं और एक ही बैटर से आप दो तरह का पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर सूजी को बारीक कर ली हूँ। सूजी बारीक होने के बाद देखिए कुछ इस तरीके के आटा के जैसे आपको लग रहा होगा। तो ऐसे सूजी कर लेने से क्या होता है, पापड़ हमारा बहुत ही ज़्यादा खास्ता बनता है, बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं लगता है। अब इसी के साथ ही सूजी के साथ ही डाल दी हूँ एक चम्मच भर के मैदा। एक कप में एक कप एक चम्मच ही आपको मैदा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। मैदा इसके लिए डालना है कि सूजी थोड़ा सा हमारा चिपचिपा सा हो और बहुत अच्छे से इसका पापड़ बने, बिल्कुल भी टूटे नहीं। अब यहीं पर मिक्सर जार में डाली हूँ एक कप पानी। तो फ्रेंड्स एक कप पानी के साथ इसे पहले चला के देख लेती हूँ। तो देखिए यहाँ एक कप पानी डाली थी तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा ये पेस्ट आपको लग रहा होगा। तो फिर वापस से एक कप पानी यहाँ पर डाल दी हूँ और फिर से एक बार चला के इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो देखिए हमारा बैटर कुछ इस तरीके का बन के आया है। तो दो कप पानी का यहाँ पर इस्तेमाल हमारा हो चुका है फ्रेंड्स, इसका भी आपको ध्यान देना है। अब एक कप पानी को जार में डाल देती हूँ, जो कुछ लगा इसमें है तो उसे भी अच्छे से धो के और ले लेना है। तो यहाँ पर तीन कप पानी का इस्तेमाल हो चुका है। आपको कितना पानी डालना है वो आप ध्यान से देख लें। पानी कम होगा तो आपका सूजी का जो पापड़ है अच्छा नहीं बनेगा, क्योंकि वो अच्छे से पकेगा नहीं और वो कच्चा रह जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर सूजी का हमारा बैटर जो है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। इसमें कोई भी गुठली नहीं है। इस तरीके से आप बनाइएगा तो घोलने में जो समय जाता है वो आपका बच जाएगा। तो अभी यहाँ पर ले लेना है कोई भी एक बर्तन जिसमें आप पापड़ बनाना चाहते हैं और इसमें बाकी का पानी डाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर तीन कप पानी डाली, ये चार कप पानी, पाँच कप पानी, कुल हमें नौ कप पानी का इस्तेमाल करना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर छः कप पानी डाली हूँ और तीन कप पानी का इस्तेमाल पहले हो चुका है सूजी और मैदे को बारीक करने में। तो कुल हमारा नौ कप पानी हो चुका है और एक कप पानी का इस्तेमाल बाद में और किया जाएगा।
अब इसे चढ़ा दी हूँ चूल्हे पर और पानी में डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक। आप कितना सूजी ले रहे हैं इस अनुसार से आप नमक डालिएगा। बैटर बहुत ज़्यादा बन जाता है पकने के बाद, लेकिन सूखने के बाद वो फिर वापस से कम हो जाता है, तो इसी हिसाब से आप नमक डालिएगा। और यहाँ पर डाल रही हूँ पापड़ खार आधा चम्मच। आपके पास पापड़ खार है तो आप डालिए, क्योंकि पापड़ में पापड़ खार बनता है तो उसका असली स्वाद जो आता है, पापड़ का जो क्रिस्पीनेस आता है वो इससे ही आता है। पापड़ बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। आपके पास नहीं है तो आप दो चुटकी, दो पिंच यहाँ पर मीठा सोडा का इस्तेमाल कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पर डाली हूँ एक चम्मच तेल और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देना है। पानी को अच्छे से उबलने देना है। अभी इसमें डाल देती हूँ जीरा एक चम्मच, जिससे कि पानी में थोड़ा कलर आ जाए और पानी में जीरा अच्छे से पक भी जाए। तो आज मैं दो फ्लेवर का पापड़ आपको बना के दिखाऊंगी। वीडियो अच्छा लगेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हर रोज़ आपके लिए एक नई नई सी रेसिपी की वीडियो लेके आती रहती हूँ, जो कि आपके लिए नया हो सकता है और आप इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे। पानी में बहुत अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब बैटर को डालना है और इसे लगातार झटपट से चलाना है। एक कप पानी आप जिस बर्तन में बैटर को घोले हैं उसमें एक कप पानी डाल के वापस से उसे धो के इसमें डाल दें। तो यहाँ पर मैं डाल चुकी हूँ एक कप पानी और, यानी पूरा दस कप पानी हमारे एक कप सूजी के लिए इस्तेमाल हुआ है। अब इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। तो पानी तो बहुत ज़्यादा गर्म है, तो आप गैस के आंच को कम कर दें। कम करने के बाद इसे कम से कम सात से आठ मिनट तक सूजी को पकाइएगा, जिससे कि सूजी आपका बहुत अच्छे से पक के तैयार हो जाए और कच्चा ना रहे। और बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा भी नहीं करना, बहुत ज़्यादा गाढ़ा कीजिएगा तो पापड़ का शेप आप मन चाहा आकार का नहीं दे पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, जब आपका सूजी पक जाएगा तो कुछ इस तरीके से ऊपर की ओर उठने लगेगा। देखिए जैसे फेन फेन के जैसे झाग सा बनने लगता है, आप देख पा रहे हैं। इसका मतलब है कि सूजी आपका पक के तैयार है। और सूजी को बिल्कुल बारीक करके रखी थी तो बहुत जल्दी पक गया है हमारा सूजी। तो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पर नए हैं और भी पापड़ की रेसिपी देखना चाहते हैं और भी आपको चाहिए पापड़ की रेसिपी तो देख सकते हैं। ढेर सारा वीडियो अपलोड की हुई हूँ, जिसमें लौकी के पापड़, टमाटर के पापड़, गाजर के पापड़, बहुत सारे पापड़ की वीडियो आपको मिलने वाली है। तो अभी मैं इसे चूल्हे से उतार ली हूँ और आपको लग रहा होगा कि अभी ये बहुत ज़्यादा पतला है, लेकिन ये जैसे जैसे ठंडा होगा ये थोड़ा सा जमेगा। अब इसमें डालना है चिली फ्लेक्स।
चिली फ्लेक्स को डाल के पकाना नहीं होता है फ्रेंड्स, नहीं तो पापड़ जो है बहुत ज़्यादा तीखा बन जाता है पकने के वजह से, और ऊपर से आप डालिएगा तो हल्का फुल्का सा तीखापन आएगा और देखने में सुंदर लगता है लाल लाल सा। तो फ्रेंड्स इसे दो फ्लेवर में बनाना है तो दो जगह इसे रख लेती हूँ, जितना जितना आपको बनाना है उतना आप ले लें। और आपको प्लेन पापड़ बनाना है तो बस जैसा आप बैटर तैयार किए हैं उसका ही आप पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो जगह ले लेती हूँ थोड़ा थोड़ा सा बैटर और को रखूँगी अलग में ही। तो फ्रेंड्स एक को प्लेन ही रखूँगी, एक कटोरी का जो बैटर है उसे प्लेन ही रखूँगी, उसमें कोई और मसाला ऐड नहीं करना है हमें, बिल्कुल वो सही है। और एक में डालना है हमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बनाऊँगी धनिया फ्लेवर का और एक बनाऊँगी जीरा फ्लेवर का। तो इसमें बारीक एकदम कट करके धनिया पत्ती डालिएगा और ढेर सारा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही डालिएगा जिससे देखने में अच्छा और हल्का सा इसमें फ्लेवर आ जाए। तो ये हल्का सा गर्म है तो धनिया पत्ती इसके साथ बहुत अच्छा टेस्ट देगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एक धनिया फ्लेवर का बना के दिखा रही हूँ, एक प्लेन। तो चलिए अब पापड़ को बना के दिखाती हूँ। और हल्का सा ये गर्म ही है, बहुत ज़्यादा आपको ठंडा नहीं करना है। अब यहाँ पर पॉलीथीन सीट ले ली हूँ और इसमें ही पापड़ बना के आपको दिखाती हूँ। बड़ा छोटा आपको जैसा बनाना है आप अपने पसंद से बनाइएगा। थोड़ा सा बैटर को डाल देना है और अच्छे से फैला देना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पतला पतला अभी बहुत अच्छा धूप भी आने लगा है, हवा भी बहुत तेज़ है, तो पापड़ सूखने में कोई दिक्कत नहीं होता है, बहुत जल्दी पापड़ सूख के तैयार हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसे गोल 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 कर देना है। ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं बना रही हूँ, छोटा छोटा ही बना के और इसे सुखा के और तैयार करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब धनिया फ्लेवर वाला भी एक दो बना के आपको दिखा देती हूँ। धनिया वाला थोड़ा देखने में अच्छा लगता है और टेस्ट भी कुछ अलग सा आपको मिलेगा। आप चाहें तो कड़ी पत्ते का फ्लेवर का भी थोड़े से बैटर में डाल के आप बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो आप तरह तरह के पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे को बना के तैयार कर लेती हूँ। तो इतना सारा पापड़ हमारा बन के तैयार हुआ है मात्र एक छोटा कप सूजी से। तो चलिए पापड़ हमारा सूखता है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पापड़ सूख के तैयार है। तेज़ धूप है तो पापड़ सूखने में कोई टाइम नहीं लेता है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पतला पतला पापड़ हमारा बना था। ये प्लेन वाला है, वो है धनिया पत्ती वाला पापड़। तो देख पा रहे हैं आप, आपको जो अच्छा लगेगा आप बनाइएगा, आप करी पत्ते के साथ भी बनाइए। तो चलिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा पापड़ को फ्राई करके भी आपको दिखाती हूँ। पापड़ फ्राई करने के लिए तेल हमारा गर्म है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है क्योंकि पापड़ बहुत ज़्यादा पतला है। अब इसे अलट पलट करते हुए फ्राई कर लें। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा से पापड़ का साइज़ बड़ा हुआ है। और आप इससे भी बड़ा बड़ा पापड़ चाहे तो बना के तैयार कर सकते हैं।
तो चलिए एक दो पापड़ और फ्राई करके आपको दिखाती हूँ। ये धनिया वाला पापड़ को अभी इसमें डाली हूँ, प्लेन वाला को पहले फ्राई की। देखिए फ्रेंड्स, ये भी हमारा कितना अच्छा से फूल रहा है और कलर भी बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है। तो देखिए ढेर सारा पापड़ यहाँ पर फ्राई होके हमारा तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी आज की वीडियो। अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा फ्रेंड्स। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.